हेलो दोस्तों, आप सबका फिर से एक नए वीडियो में स्वागत है। सो फ्रेंड्स, आज हम बात करने वाले हैं कि Instagram की आईडी को ब्लॉक kaise kare. हाँ फ्रेंड्स, आप लोग यहाँ पर देख सकते हो ये मेरी Instagram की आईडी है। मैं यहाँ पर आपको बताने वाला हूँ कि कैसे आप लोग Instagram की आईडी को ब्लॉक कर सकते हो। तो उसके लिए सबसे पहले आपको जिस भी आईडी को ब्लॉक करना है उस वाली आईडी को ओपन कर लेना है Instagram के अंदर। उसके बाद आपको फ्रेंड्स क्या करना है मैं आपको बता देता हूँ। उससे पहले दोस्तों आपसे एक रिक्वेस्ट है, आपने अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक कर दीजिए, साथ ही साथ चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए और सब्सक्राइब करने के बाद ऑल के बटन पर क्लिक कर दीजिए। आइए फ्रेंड्स चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स सबसे पहले आपको अपने Instagram का आईडी को ओपन करने के बाद यहाँ पर आपको ये जो थ्री लाइन वाला ऑप्शन दिख रहा है उस पर आपको क्लिक कर देना है। तो चलिए हम लोग उस पर क्लिक कर देते हैं। उस पर क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पर एक सेटिंग का ऑप्शन मिल जाता है। तो ये सेटिंग वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है। तो चलिए हम लोग सेटिंग वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देते हैं। अब आपको यहाँ पर ये नया इंटरफेस ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पर आपको ये हेल्प वाला जो ऑप्शन दिख रहा है उस पर आपको क्लिक करना है। उसके बाद आपको यहाँ पर एक हेल्प सेंटर वाला ऑप्शन मिल जाएगा। यहाँ पर आप लोग देख सकते हो ये हेल्प सेंटर वाला। तो यहाँ पर हेल्प सेंटर वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर हेल्प सेंटर का एक पेज ओपन हो जाएगा। अब आपको यहाँ पर खास ध्यान रखना है, यहाँ पर आपको ये जो थ्री लाइन दिख रही है उस पर आपको क्लिक करना है। उस पर क्लिक करने के बाद सीधा आपको आपकी आईडी ब्लॉक करनी है। तो यहाँ से सारे स्टेप्स स्टार्ट हो जाएंगे। तो अब आपको यहाँ पर इस वीडियो को ध्यान से देखना है। तो यहाँ पर सबसे पहले मैनेज योर अकाउंट वाला ये जो ऑप्शन दिख रहा है उस पर आपको क्लिक करना है। उस पर क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स आपको अपनी आईडी को ब्लॉक करना है। तो इसको डिलीट योर अकाउंट बोलते हैं, यानी कि आप अपने आईडी को Instagram से ब्लॉक करना चाहते हो तो इसको यहाँ पर ये वाला जो ऑप्शन दिख रहा है उस पर आपको क्लिक कर देना है। तो चलिए हम लोग इस पर क्लिक कर देते हैं। अब दोस्तों यहाँ पर जैसे आप उस पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपको दो ऑप्शन मिलेंगे, एक तो टेम्पररी डीएक्टिवेट का और ये डिलीट योर अकाउंट परमानेंट का। तो इन दोनों तरीके से आप अपने आईडी को ब्लॉक कर सकते हो। पहले वाले में अगर आप ब्लॉक करते हो टेम्पररी वाले में तो यहाँ पर क्या होगा, आपकी Instagram के आईडी आप दोबारा वापस लाना चाहते हो तो ला सकते हो, लेकिन आप अपनी आईडी को परमानेंट ब्लॉक करना चाहते हो, डिलीट करना चाहते हो तो आपको यहाँ पर डिलीट योर अकाउंट वाला ये ऑप्शन मिल जाएगा। लेकिन आपको यहाँ पर क्या करना है मैं बता देता हूँ। यहाँ पर आपको नीचे स्क्रॉल डाउन करना है और डिलीट योर Instagram अकाउंट वाले पेज पर क्लिक कर देना है। अब जैसे आप उस पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा एंड्रॉयड ऐप फॉर हेल्प। तो यहाँ पर इस पर आपको क्लिक कर देना है। अब आपको यहाँ पर मोबाइल ब्राउज़र हेल्प पर क्लिक कर देना है। अब जैसे आप उस पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपको डायरेक्ट एक ऑप्शन मिल जाता है डिलीट योर अकाउंट का। तो यहाँ पर आपको डिलीट योर अकाउंट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। अब जैसे आप उस पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर लिखा आ जाएगा Instagram के आईडी ब्लॉक करने का सीधा है यहाँ पर। तो यहाँ पर आप अपने आईडी क्यों ब्लॉक करना चाहते हो उसका रीज़न पूछेंगे। तो यहाँ पर आपको कोई भी रीज़न को सिलेक्ट कर लेना है, can not find people to follow या समथिंग एल्स कोई भी यहाँ पर लिख सकते हो। अब आप अपने आईडी को टेम्पररी ब्लॉक करना चाहते हो तो यहाँ पर आपको ऑप्शन मिल जाता है ये वाला टेम्पररी डीएक्टिवेट का, तो आप डीएक्टिवेट कर सकते हो। आपको यहाँ पर आईडी को रखना नहीं है, इसको रिमूव कर देना है। तो यहाँ पर आप अपना Instagram का पासवर्ड डाल दीजिए और फिर उसके बाद यहाँ पर डिलीट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर दीजिए, आपकी Instagram की आईडी डिलीट हो जाएगी। If you continue your profile and account details will be deleted on March ten, यानी कि आज 10 मार्च को आप डिलीट कर, 10 फरवरी को डिलीट करते हो तो मार्च की 10 तारीख को ये परमानेंट रिमूव हो जाएगा। लेकिन उससे पहले आपको अपने आईडी को रिकवर करना चाहते हो, रीएक्टिवेट करना चाहते हो तो आप कर सकते हो। आपको सिर्फ आईडी और पासवर्ड डाल देना है। तो आप अपना यहाँ पर पासवर्ड डाल दीजिए और डिलीट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर दीजिए, आपकी Instagram की आईडी परमानेंट डिलीट हो जाएगी, ब्लॉक हो जाएगी। तो दोस्तों आपको वीडियो कैसा लगा प्लीज़ कमेंट कर दीजिए। आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए, साथ ही साथ चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए।